आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि 2023 का जो असाइनमेंट का मार्क्स अपडेट हुआ था ignou में, वह अपडेट हुआ है या नहीं। यदि पोर्टल पर देखना चाहते हैं ignou के, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। इस वीडियो में यह बताने वाला हूं कि दिसंबर 2023 का मार्क्स कब तक अपडेट होगा, अपडेट अगर हो गया है तो कैसे देखेंगे। सबसे पहले किसी भी ब्राउज़र में website Hindi सर्च कर दीजिए। इस तरह से website Hindi सर्च करेंगे तो आपके सामने पहला रिजल्ट दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। यदि मोबाइल के ब्राउज़र में कर रहे हैं तो डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए लिंक मिल जाता है ignou ऑल लिंक्स, इस पर क्लिक कर देना है। वैसे भी इस पोस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर में दिखाई दे रहा है ignou assignment status, इस पर क्लिक here के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पहले वाला बॉक्स दिखाई दे रहा है इंटर एनरोलमेंट नंबर, इसमें एनरोलमेंट नंबर दर्ज करना है और यहाँ से प्रोग्राम कोड सिलेक्ट करना है। इसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही यह दिखाई दे रहा है कि आपका असाइनमेंट रिसीव हुआ या नहीं। यदि रिसीव हुआ है तो किस तरह से, तो यहाँ पर देखिए 19 तारीख के डेट में, 19 फरवरी 2024 के डेट में रिसीव हुआ है। अब चेक करेंगे कि असाइनमेंट में मार्क्स आपका कितना आया है, तो आपको आना है इसी वेबसाइट पर। यहाँ से आप दूसरा नंबर से assignment status चेक किए थे, आपको यहाँ पर देखिए मिल जाएगा 11 नंबर कॉलम में। यहाँ पर IGNOU grade card check, click here के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना स्ट्रीम चूज करना है और यहाँ से कोड सिलेक्ट करना है जिस कोड के लिए मार्क्स आप देखना चाहते हैं, और इस बॉक्स में एनरोलमेंट नंबर टाइप करना है और सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। सर्च बटन पर क्लिक करते ही आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर जो मार्क्स कंप्लीटेड दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं B H I C zero, आप देख सकते हैं B H I C one zero one दिखाई दे रहा है, टू थ्री फोर, यहाँ पर भी B H I C one two three four, चार असाइनमेंट का मार्क्स यहाँ पर रिसीव्ड हो चुका है। तो इसके बाद इस यहाँ पर हम देखेंगे ग्रेड कार्ड में, तो यहाँ पर देखिए मार्क्स भी अपडेट हो गया है। इस तरह से आसानी से आप चेक कर सकते हैं। इसे प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए प्रिंट के आइकन पर क्लिक करके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो संबंधित किसी भी प्रकार के सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर ठोक दीजिएगा। धन्यवाद।